Hello students, welcome to M K L C C educational group. स्वागत है आपके अपने YouTube channel M K L C C group पर। अगर आप ट्वेल्थ एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्रतिदिन दोपहर बारह बजे सभी सब्जेक्ट से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न का लाइव क्लास दिया जा रहा है। इसलिए आप लोग अभी तक हमारे इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के नीचे लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जो बगल में बेल आइकॉन है उसे बजाना न भूलें ताकि आप तक लाइव क्लास की नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो आज हम लोग इंटर आर्ट्स के लिए महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न लाए हैं जिसमें हम लोग history से देखेंगे। आज हम लोग history से देखने वाले हैं और history का यह आज पार्ट वन वीडियो है। ध्यान देंगे, आज पार्ट वन क्लास है। बहुत सारे छात्र लोग कह रहे थे कि सर सिर्फ साइंस का ही क्लास ले रहे हैं, हम लोगों का भी क्लास ले। तो आज उनका क्लास लिया जा रहा है history से। आज पार्ट वन है जिसमें हम लोग अध्याय वन ईंट मनके तथा अस्थियां, जिससे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखेंगे। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्लास को स्टार्ट करने से पहले सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग इस क्लास में जुड़ सके। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन कहता है, सिंधु सभ्यता सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे और ध्यान देंगे, आप लोगों का क्लास लाइव चल रहा है इसलिए वीडियो के नीचे एक लाइव चैट का ऑप्शन मिलेगा, उस चैट से जुड़ जाएं। अगर आपको किसी भी प्रश्न का उत्तर मालूम है तो उसमें अपना उत्तर जरूर दें। इस तरह से एक आपका ऑनलाइन टेस्ट हो जाएगा। आप मान के चले कि आपके बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न आए हैं और प्रयास करें दोस्तों, गलती सही होना तो आम बात है। आप प्रयास करें, प्रयास करेंगे तो हमेशा सफल होंगे, इसलिए प्रयास करें, उत्तर दें। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग कि सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? क्या आयताकार था, वर्गाकार था, वृत्ताकार या त्रिभुजाकार? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे। बहुत बढ़िया, जितने भी लोग जुड़े हैं सभी लोग लाइक कर दें और सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर देंगे। चलिए तो याद रखेंगे, सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? तो वह था दोस्तों त्रिभुजाकार। कैसा था? त्रिभुजाकार। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी। हम लोग हड़प्पा सभ्यता ईंट मनके तथा अस्थियां से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न देख रहे हैं जो history का प्रथम अध्याय है। चलिए next question next question next question करता है दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता हड़प्पा से हड़प्पा से सर्वप्रथम बड़ी संख्या में ईंट प्राप्त हुई। हड़प्पा से सर्वप्रथम मतलब सबसे पहले बड़ी संख्या में ईंट प्राप्त हुई, कब हुई थी?
अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में, अठारह सौ इकतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ बीस में या उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे कि जो हड़प्पा से सबसे बड़ी मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में ईंट प्राप्त हुई थी वह कब प्राप्त हुई, किस ईस्वी में प्राप्त हुई थी? सभी लोग उत्तर देंगे, गलती होगा कोई बात नहीं, प्रयास करें। तो चलिए, बहुत बढ़िया। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों अठारह सौ छब्बीस ईस्वी। याद रखेंगे, सर्वप्रथम बड़ी संख्या में ईंट कब प्राप्त हुई थी? तो अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दोस्तों सैंधव सभ्यता, सैंधव सभ्यता से संबंधित स्थल चानहुदरो, चानहुदरो की सर्वप्रथम खोज की थी, कौन की थी? जो सैंधव सभ्यता से संबंधित स्थल है चानहुदरो की सर्वप्रथम खोज की थी कौन? एच जी मजूमदार ने, आर सी मजूमदार ने, एन जी मजूमदार ने, आर जी मजूमदार ने। जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे। हम लोग आज इंटर आर्ट्स के history से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न देख रहे हैं। हम लोग प्रतिदिन दोपहर बारह बजे इंटर एग्जाम के लिए सभी सब्जेक्ट से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखते हैं, जिसमें साइंस, आर्ट्स सभी स्ट्रीम वाले के लिए देखते हैं प्रतिदिन। तो इसलिए आप लोग जरूर जुड़े दोपहर बारह बजे। तो जल्दी से बताएं कि सैंधव सभ्यता से संबंधित स्थल चानहुदरो की सर्वप्रथम खोज की थी, किसने खोज की थी? चलिए बहुत बढ़िया। तो याद रखेंगे सैंधव सभ्यता से संबंधित स्थल चानहुदरो को सर्वप्रथम एन जी मजुमदार ने खोजी थी, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सिंधु सभ्यता से संबंधित स्थल रोपड़। चानहुदरो सैंधव सभ्यता से संबंधित था दोस्तों, और सिंधु सभ्यता से संबंधित स्थल रोपड़ का उत्खनन कार्य कराया था किसने? सिंधु सभ्यता से संबंधित स्थल रोपड़ का उत्खनन कार्य करवाया था। जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे। बहुत बढ़िया, सभी लोग देंगे, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो के नीचे लाल बटन दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे। बहुत बढ़िया, याद रखेंगे Y D Sharma, Y D Sharma ji Sindhu सभ्यता से संबंधित स्थल रोपड़ का उत्खनन कार्य करवाया था, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और दोस्तों ध्यान देंगे, अगर आपके छोटे भाई बहन हैं जो इस बार मैट्रिक का एग्जाम दे रहे हैं तो उनके लिए भी प्रतिदिन शाम सात बजे लाइव क्लास आपके अपने YouTube channel M K L C C group पर होती है, इसलिए इस सूचना को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन करता है अश्व होने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। अश्व अर्थात घोड़ा, घोड़ा होने का साक्ष्य सबूत प्राप्त हुआ कहाँ?
लोथल हड़प्पा बनवाली या लोथल सुरकोटदा या लोथल बनवाली या रोपड़, किस जगह पे अश्व होने का साक्ष्य प्राप्त हुआ था? तो जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे दोस्तों कि अश्व होने का साक्ष्य प्राप्त कहां कहां से हुआ था। बहुत बढ़िया, तो याद रखेंगे अश्व होने का साक्ष्य लोथल एवं सुरकोटदा से प्राप्त हुआ था, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सिंधु सभ्यता मेसोपोटामिया संस्कृति की देन थी, यह कथन था। कहता है दोस्तों सिंधु सभ्यता मेसोपोटामिया की मेसोपोटामिया संस्कृति की देन थी, यह कथन था। किसका कथन था कि सिंधु सभ्यता मेसोपोटामिया संस्कृति की देन थी? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे। चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग देंगे। तो याद रखेंगे सिंधु सभ्यता मेसोपोटामिया संस्कृति की देन थी, यह कथन किसका था? तो यह कथन व्हीलर एवं गार्डन दोनों महोदय जी का कथन था। याद रखेंगे व्हीलर एवं गार्डन, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। ऊपर में जो दिया हुआ है दोनों नाम, वो दोनों का कथन है कि सिंधु सभ्यता मेसोपोटामिया की मेसोपोटामिया संस्कृति की देन थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दोस्तों निम्नलिखित में से वह कौन सा कथन है जहां से हल चलाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ? निम्नलिखित में से वह कौन सा कथन है जहां से हल चलाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ, अर्थात कहां से साक्ष्य मिला, सबूत मिला कि हल भी चले थे हड़प्पा सभ्यता में। जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे। चलिए बहुत बढ़िया, हम लोग history का पार्ट वन वीडियो देख रहे हैं जो इंटरमीडिएट आर्ट्स एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो याद रखेंगे कहाँ से साक्ष्य मिला था हल चलाने का, तो वह है दोस्तों कालीबंगा। कालीबंगा से हल चलाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ था, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है पंजाब में हड़प्पा के अतिरिक्त किस स्थान से सैंधव सभ्यता, इससे पहले भी देखे तो सैंधव सभ्यता, तो कहता है पंजाब में हड़प्पा के अतिरिक्त किस स्थान से सैंधव सभ्यता के प्राचीन अवशेष प्राप्त हुए हैं। जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे कि हड़प्पा के अतिरिक्त किस स्थान से सैंधव सभ्यता के प्राचीन अवशेष प्राप्त हुए हैं। जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर दें सभी लोग, उसके बाद हम बताएंगे कि क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर। चलिए बहुत बढ़िया, प्रयास करें, गलती सही होना आम बात है, प्रयास तो कीजिए। चलिए तो याद रखेंगे पंजाब में हड़प्पा के अतिरिक्त किस स्थान से सैंधव सभ्यता के प्राचीन अवशेष प्राप्त हुए थे, तो वह था दोस्तों रहमान ढेरी, सरायखेला, जलीलपुर, ये सभी जगह से सैंधव सभ्यता के प्राचीन अवशेष प्राप्त हुए थे, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सैंधव सभ्यता के उत्खनन में प्राप्त अनेक बांटों में सबसे छोटे बाट का वजन है। वाट, जो बटखारा जिसको कहते हैं दोस्तों वाट, तो कहता है सैंधव सभ्यता के उत्खनन, जो उससे उत्खनन किया गया सैंधव सभ्यता के, तो उससे बाट मिला था अनेक प्रकार के, उसमें सबसे छोटे बाट, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है दोस्तों, वाट होगा, जो बटखारा रहता है दोस्तों जिससे हम लोग वजन करते हैं, तो कहता है कि सबसे छोटे बाट का वजन है। क्या था सबसे छोटे वाट का वजन सैंधव सभ्यता के उत्खनन से जो प्राप्त हुआ था? क्या दस ग्राम के थे या बारह ग्राम के या तेरह ग्राम या तेरह दशमलव छह चार ग्राम? तो याद रखेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी तेरह दशमलव छह चार ग्राम के सबसे छोटे बाट मिले थे। कौन चीज से? तो सैंधव सभ्यता के उत्खनन से उत्खनन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन सा पूरा स्थल गुजरात प्रदेश में स्थित है? सिंधु सभ्यता से संबंधित, ध्यान देंगे, कहता है सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन सा पूरा स्थल गुजरात प्रदेश में स्थित है? जल्दी से उत्तर दें कि कौन सा स्थल है जो सिंधु सभ्यता से संबंधित गुजरात प्रदेश में स्थित है। तो याद रखेंगे भोगातर, भोगातर जो है वह गुजरात प्रदेश में स्थित है। किससे संबंधित है? तो सिंधु सभ्यता से। इसलिए इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए भोगातर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है गुजरात राज्य के कच्छ जिले में स्थित स्थल सुरकोटदा की सर्वप्रथम खोज की थी। कौन खोज की थी? गुजरात राज्य के कच्छ जिले में स्थित स्थल सुरकोटदा की। जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे कि जो गुजरात राज्य के कच्छ जिले में स्थित है सुरकोटदा, इसकी खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो याद रखेंगे सर्वप्रथम सुरकोटदा की खोज कौन की थी? तो वह जगपति जोशी जी ने थे। जगपति जोशी जी ने सर्वप्रथम गुजरात राज्य के कच्छ जिले में स्थित स्थल सुरकोटदा की खोज की थी। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मोहनजोदड़ो नगर बसा हुआ था। कहता है दोस्तों मोहनजोदड़ो नगर बसा हुआ था कितना किलोमीटर के घेरा में, कितने क्षेत्र में मोहनजोदड़ो नगर बसा हुआ था? तो याद रखेंगे मोहनजोदड़ो नगर कितने क्षेत्र में बसा हुआ था? तो बीस किलोमीटर के घेरे में। याद रखेंगे बीस किलोमीटर के एरिया में मोहनजोदड़ो नगर बसा हुआ था। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए। आप लोग भी प्रश्न का उत्तर देंगे, गलत होगा कोई बात नहीं, अगली बार सही होगा, प्रयास करेंगे दोस्तों। कहता है हड़प्पा लिपि से सर्वाधिक साम्य रखती है। कहता है दोस्तों हड़प्पा लिपि से सर्वाधिक साम्य मतलब उसके समतुल्य, उसके बराबर कौन लिपि है जो है?
जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे कि हड़प्पा लिपि लिपि से सर्वाधिक साम्य कौन लिपि रखती है? तो याद रखेंगे द्रविड़ लिपि। द्रविड़ लिपि है जो हड़प्पा लिपि से सर्वाधिक साम्य रखती है, उसके समान है, इसलिए इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल धोलावीरा प्रकाश में आया था किस ईस्वी में? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर दें कि जो हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल है धोलावीरा प्रकाश में कब आया था, माने सबके नजर में कब आया था? क्या उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस ईस्वी में, उन्नीस सौ इकसठ बासठ ईस्वी में, उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर ईस्वी में या उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे ईस्वी में? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे कि धोलावीरा कब प्रकाश में आया था। तो याद रखेंगे उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे ईस्वी में हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल धोलावीरा प्रकाश में आया था, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। अगर यह आपका क्लास अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्रतिदिन दोपहर बारह बजे लाइव क्लास के लिए रेडी रहें। आप लोगों के लिए साइंस हो या आर्ट्स, सभी के लिए हर एक सब्जेक्ट से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव का सेट बारह बजे दोपहर में लाइव के रूप में दिया जाता है, इसलिए जरूर जुड़े। तो लास्ट क्वेश्चन कहता है हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल कुंतासी स्थित है, कहाँ स्थित है कुंतासी? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे और सभी लोग देंगे कि हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल कुंतासी कहाँ स्थित है। जल्दी से बताएं दोस्तों। बहुत बढ़िया, कुछ लोग का उत्तर सही आ रहा है। तो याद रखेंगे गुजरात में, गुजरात में हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल कुंतासी स्थित है। तो आज हम लोग कुल पंद्रह प्रश्न देखें जो इंटर आर्ट्स के history से प्रथम लेसन से था। हम लोग इसी तरह से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखते रहेंगे। और अगर आपको इस क्लास का पीडीएफ चाहिए तो व्हाट्सएप ग्रुप के डिस्क्रिप्शन, व्हाट्सएप ग्रुप एवं टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाएं। जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें लिंक दिया हुआ है, उससे जुड़कर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।